Hello friends, welcome to number1study. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 8 English Chapter 7 Jalebies का एक क्वेश्चन। सो क्वेश्चन हमें पूछा है, why didn't he take the coins advice? Question में पूछा गया है ही मतलब यहाँ पे वो बच्चा, कि उस बच्चे ने कॉइन्स की एडवाइस क्यों नहीं ली। गिव 2 और 3 रीजन, इसके हमें 2 या 3 रीजन बताने हैं। सो आंसर कैसे लिखेंगे? Initially the boy didn't take the coins advice. Initially शुरू में, शुरुआत में बच्चे ने उन कॉइन की एडवाइस तो ली नहीं। रीजन क्या था इसका? Because of the following reason. First, he was an honest boy, क्योंकि बच्चा कैसा था? ऑनेस्ट था। ऑनेस्ट मतलब ईमानदार था, क्योंकि वो पैसे किस लिए थे? स्कूल फीस के लिए थे। तो यहाँ पे हम शुरुआत की बात कर रहे हैं, बाद में तो उसने जलेबी खाई थी उन पैसों से, है ना, बट पहले शुरुआत में तो उसने नहीं खा-, मतलब एडवाइस नहीं लेता है वो उन कॉइन्स की। सो रीज़न क्या है फर्स्ट, कि वो honest boy था। He could not spend the money meant for school fees on buying jalebis. वो अपनी स्कूल फीस के पैसे ऐसे जलेबी खरीदने में स्पेंड नहीं कर सकता था, खर्च नहीं कर सकता था। Third reason, he was fully aware of the consequences of not paying the fees on time. और वो फुल्ली अवेयर था, अलर्ट था किस बात से? कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंस होता है परिणाम, कि अगर उसने स्कूल की फीस पे नहीं की टाइम पे तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, उसे बहुत अच्छे तरीके से पता थे। That is, the teacher would punish him by beating him with a cane. Punishment क्या थी इसके लिए? उसे पता था कि टीचर मुझे पनिश करेंगे और मुझे केन से बीट करेंगे। केन क्या होता है? बेत, या फिर हम इसे छड़ी बोलते हैं, तो छड़ी से अच्छे से धुलाई करेंगे, ये बच्चे को पता था। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो गया। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.